दोस्तों नमस्कार, मैं Rajneesh Kumar PVR aqua culture farm से। कैसी है मेरी PVR aqua family? Hope सब स्वस्थ होंगे, सब अपने कल्चर में बिजी हैं। दोस्तों मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। फिश ग्रुप पे बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है और बहुत सारी कॉल्स लैंड भी हो रही हैं मेरे कस्टमर केयर पे, और उन सब का फीडबैक भी बहुत पॉजिटिव है। उनकी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स, छोटी छोटी जो नॉलेज या इन्फॉर्मेशन मिसिंग कर रहे हैं वो उन्हें मिल पा रही है, जिससे कि वो अपने एक बड़ी प्रॉब्लम को आने से पहले ही रोक पा रहे हैं। तो मेरा थाउजेंड डाउनलोड्स क्रॉस हो चुका है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं कि स्पीसीज मरल। काफ़ी सारे भाइयों ने रिक्वेस्ट की है कुछ दो तीन स्पेसिफिक इसी स्पीसीज पे एक वीडियो शूट करने के लिए। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मरल की। दोस्तों, हमें कोई भी मछली पालन करना हो, कोई भी मछली की स्पीसीज, मछली की प्रजाति सेलेक्ट करनी हो पालने के लिए, तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए वो स्वीट वाटर है, सैलाइन वाटर है। मरल हमारी स्वीट वाटर फिश है जो कि स्नेक हेड के नाम से बड़ी पॉपुलर है। ये फिलीपींस, ताइवान, थाईलैंड में भी पाई जाती है और बहुत ही हाई डिमांड और हाई वैल्यू फिश है, क्योंकि लोगों का मानना है कि आप जनरली एक जो मार्केट में ज़्यादा कंजप्शन है जिसको हम कार्प्स बोलते हैं, उसके अलावा लोगों को डाइवर्सिफिकेशन चेंजेस लाने चाहिए। तो वो डिपेंड करता है कि उसकी सीड कितना अवेलेबल है, उसकी डिमांड कितनी है। आपको ये एनालाइज करना पड़ेगा, तब आप नई स्पीसीज का पालन कर पाएंगे। जनरली मरल हमारी चार प्रजाति की होती है, गेंद murrel, striped murrel, spotted murrel और मड मरल। ये हमें देखना है कि हमारे क्षेत्र में, हमारी मंडी में, हमारी कम्युनिटी में सबसे ज़्यादा मरल कौन सी रिक्वायरमेंट है। दोस्तों कोई भी मछली पालन करना हो तो आपको बेसिक छः से सात बातें बड़ी ध्यान रखनी है। सबसे पहले कि आपने Site Selection Criteria क्या है, आपको जहां मछली पालने वाले हैं वो आपने कैसी सेलेक्ट की है। दूसरा, आप मछली स्टॉक करने से पहले आपकी water body की रेडीनेस या preparation कैसी है। तीसरा, आपने Seed Selection Criteria क्या है आपका, आप जो सीड है वो कहाँ से परचेज कर रहे हैं, उसकी कॉमर्शियल हैचरी है, वाइल्ड फिश ले रहे हैं, लोकल प्रोक्योर ले रहे हैं, उसके ब्रोड स्टॉक कैसे हैं। चौथा, आपने Stocking kitni करी है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है एक अच्छे सक्सेसफुल फार्मर के लिए। फिर आपने Feeding Kya karaya है उसको, आपने उसका बायोमास क्या प्रोजेक्टेड कराया है, कितने दिन में आप हार्वेस्ट करेंगे। सिक्स्थ, आपका हार्वेस्ट क्या है। और सेवन्थ, आपकी क्या मेजर डिजीज उस प्रजाति में आउटब्रेक होती है जिसका आपने पहले ही प्रिकॉशनरी तैयारी करी हुई है। मरल जनरली हम 20 से पच्चीस हजार पर हेक्टेयर स्टॉक कर सकते हैं। 500 से 800 ग्राम उसका अच्छा marketable size है। 400 से 500 रुपीस पर केजी उसका एक अच्छा marketable price है। अभी ये बहुत ही कॉमर्शियल स्केल पे नहीं है, उसका कारण मेनली क्या है कि हमारे पास उसकी कॉमर्शियल लेवल की हैचरीज नहीं है। ज़्यादातर फिंगरलिंग्स की पूर्ति हमारी वाइल्ड लाइफ वाइल्ड लाइफ जो ब्रीड होती है फिंगरलिंग्स, उनसे कैप्चर कैप्चर करके पूरी की जा रही है। तो हमें इस पे वर्कआउट करना है कि हमारी इसकी बहुत ही कॉमर्शियल हैचरी एक अच्छे लेवल पे हो, क्योंकि मछली हमारी डिमांड में है।
दूसरा, ये मछली आपकी ग्राउंड लेवल पे बाकियों के कंपैरिजन में काफ़ी देर तक जीवित रह सकती है। ये मछली हाई डेंसिटी में पाल सकते हैं, बट आपको इसमें एरिएटर लगाना पड़ेगा। एरिएटर पे भी काफ़ी लोगों का रिक्वायरमेंट कमेंट रहता है कि हम डेंसिटी कम कर लेते हैं और एरिएटर नहीं लगाते। दोस्तों, आप एरिएटर को आप एक ऐसे अनिवार्य वस्तु, अनिवार्य इक्विपमेंट बना के आप अपनी water body में लगाइए और उसके बेनिफिट ऑब्जर्व कीजिए। वो ज़्यादा ऑक्सीजन रिच रखेगा आपकी water body को, तो आपका डिकम्पोजिशन फास्ट होगा, जो भी आपका स्लज इकट्ठा हो रहा है। ज़्यादा ऑक्सीजन है तो मछली मोर फ्रीली आपकी स्विम करेगी water body में। एरिएशन का कोई भी डीमेरिट नहीं है, सारे के सारे मेरिट्स ही हैं आपकी। इसका सीड अवेलेबल आपको जनरली मई से अगस्त तक मिलेगा आपको। दूसरा ये मैं बताना चाहूँगा आपको, जो फिशेज आपकी लाइव फिश होती हैं स्मॉल, जैसे कि जो अर्ली स्टेज पे ब्रीड कर जाती हैं, मेनली तिलापिया और कॉमन कार्प, अगर आप जैसे मेनली दो स्पीसीज में, चीतल में और Murrel में, अगर आप ये कल्चर करने जा रहे हैं तो आप एक डेढ़ महीने पहले अपनी water body में उनको स्टॉक कर दीजिए। उनको स्टॉक करने से वो अर्ली एज पे ब्रीड करेंगी और जो उनसे आपके सेमी फ्राई फ्राई डेवलप होंगे, ये फिश उसको बहुत ही प्रेफरेबल खाना खाती है। जब तक आप इसको कॉमर्शियल फीड पे मूव करेंगे तब तक इसका प्रेफरेबल फूड लाइव फिश है। तो आप इन दोनों स्पीसीज में एक बड़ा खास ध्यान रख सकते हैं कि जब Murrel कर रहे हैं तो आप लाइव फिश छोटी या ट्रैश फिश बोल सकते हैं कि जो आपकी वेस्ट वाली फिश है, जो आपकी नहीं कोई खा पा रहा है, हम आप उनको अपनी water body में छोड़ दें तो ये उसको प्रेफरेबल फूड खा लेती है। ईवीएस कॉमन डिजीज होती है, ज़्यादातर जितनी भी फिशेज होती है इन सब में बैक्टीरियल इन्फेक्शन बड़ा होता है। तो ये हमारी कुछ आज की पाँच छः टॉपिक्स मेन मेन बातें थी Murrel को लेके। तो आप सब Murrel के अगर कल्चर करना चाहते हैं, पहले उसकी अपनी लोकल मार्केट स्टडी कीजिए, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, सीड का प्रोक्योरमेंट का क्या स्टेटस है, आपको लाइव फिश वहाँ से कैसे आप जनरेट कर पाएंगे और आपको कितनी प्रोडक्शन करना है। तो बने रहिए अपने PVR Aqua YouTube channel पर और जानते रहिए बेसिक से बेसिक और छोटी से छोटी बातें। धन्यवाद।